हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Sakhi Rukku. Welcome to my channel.
दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप सभी हेल्दी और हैप्पी होंगे और अपनी प्रेग्नेंसी को एंजॉय कर रहे होंगे। दोस्तों जब भी कोई महिला कंसीव करती है, माँ बनने वाली होती है, तो उनकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहता और साथ में उनके परिवार वाले भी बहुत ही खुश होते हैं और उनके और उनके परिवार वालों के मन में नौ महीने एक्साइटमेंट चलती ही रहती है अपने बेबी को लेकर कि उनका बेबी कैसा होगा, क्या होगा, लड़का होगा या लड़की होगी, और रोज़ उनकी ये एक्साइटमेंट बढ़ती ही जाती है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गर्भ में बेटा होने के कुछ सटीक लक्षणों के बारे में।
दोस्तों
तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे स्तनों में होने वाले पांच बदलाव के बारे में, जिससे आप अनुमान लगा सकती हैं कि आपके गर्भ में बेटा है। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को SBCRIBE जरूर करें आगे भी ऐसे videos को देखने के लिए, और ये वीडियो देखने के बाद अगर पसंद आती है तो इसे एक बार लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों सबसे पहला लक्षण है, अगर आपके निप्पल का रंग बहुत ज्यादा डार्क हो गया है तो दोस्तों इस लक्षण को देखकर हमारी जो बुजुर्ग औरतें दाइमा वगैरह होती थी वो ये बताती थी कि ये गर्भ में बेटा होने का लक्षण माना जाता है।
दोस्तों
दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको पांच स्तनों में होने वाले बदलाव के बारे में बताऊंगी। अगर आप तीन भी बैठते हैं तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माने जाते हैं। दूसरा लक्षण है दोस्तों, आपने देखा होगा आपके जो निप्पल का काले रंग का जो घेरा बना हुआ होता है उसमें जो छोटे छोटे दाने हैं वो बहुत ज्यादा विजिबल दिखाई दे रहे हैं, मतलब कि बहुत ज्यादा उभरे हुए दिखाई दे रहे हैं, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है गर्भ में बेटा होने का।
का
अगला जो लक्षण है दोस्तों, ये बहुत ही सटीक लक्षण है और ये सभी प्रेग्नेंट लेडीज में पाया जाता है, लेकिन जिन महिलाओं ने लड़के को कंसीव किया होता है उनमें ये ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। वो लक्षण ये है दोस्तों कि अगर आपका राइट साइड वाला ब्रेस्ट लेफ्ट साइड वाले ब्रेस्ट से ज़्यादा हैवी लग रहा है तो दोस्तों ये भी लक्षण बहुत ही सटीक माना जाता है गर्भ में बेटा होने का।
है।
ये लक्षण दोस्तों बहुत सी ऐसी महिलाएं जिन्होंने बेटी को जन्म दिया है उनमें ये देखा भी गया है। अगले लक्षण की बात करें दोस्तों तो ये भी एक सटीक लक्षण ही माना जाता है गर्भ में बेटा होने का। ये लक्षण बहुत सी महिलाओं में नहीं देखा गया है, लेकिन जिन महिलाओं ने बेटे को कंसीव किया है उनमें ये लक्षण पाया गया है।
का
वो लक्षण ये है दोस्तों कि अगर आपका आठवां या नौवां महीना चल रहा है और आपके स्तनों में से पानी जैसा लिक्विड जैसा निकलना शुरू हो गया है आठवें और नौवें महीने में ही, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है गर्भ में बेटा होने का।
तो है। का
दोस्तों ये जो सभी लक्षण मैंने बताए हैं अभी, ये हमारी जो बुजुर्ग औरतें दाइमा होती थी ये गर्भवती महिला को देखकर बताती थी, उनके बॉडी में होने वाले चेंजेस को देखकर बताती थी, जो कुछ महिलाओं में सटीक बैठते थे और किसी में नहीं भी बैठते थे। दोस्तों अगर हम इन लक्षणों को साइंटिफिक तौर पर देखें तो हमारी जैसे ही हम प्रेगनेंसी को कंसीव करते हैं तो हमारी बॉडी में बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते रहते हैं, तो तब हमारे बॉडी में मेलेनिन नाम का एक हार्मोन होता है, तो अगर वो हमारी बॉडी में बढ़ जाता है तो हमारे जो बॉडी के जो पार्ट्स जो पहले से ही डार्क थे वो और ज़्यादा डार्क होने लगते हैं। तो वैसे ही हमारे निपल का जो साइड वाला एरिया होता है वो ऑलरेडी हमारी स्किन के कलर से थोड़ा डार्क ही होता है, तो प्रेगनेंसी के दौरान वो हार्मोन के बढ़ने की वजह से ही वो और ज़्यादा डार्क दिखाई देने लगता है। और इसके बाद दोस्तों एक और लक्षण मैंने बताया कि अगर आठवें नौवें महीने में आपको आपके स्तनों में से पानी पानी जैसा लिक्विड जैसा निकल रहा है तो इसका भी ये रीज़न होता है कि जब हमारी जो बॉडी होती है वो ब्रेस्ट होते हैं, वो अपने आप को तैयार करते हैं ब्रेस्ट फीडिंग के लिए, क्योंकि हमें प्रेगनेंसी के बाद अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड करवाना होता है। तो अगर वो ज़्यादा क्वांटिटी में बन रहा है तो वो आप उसको डिस्चार्ज भी कह सकते हैं। और ऐसे में अगर आपको वहाँ पर स्मेल आ रही है या ईचिंग हो रही है, खुजली हो रही है, तो आपको वहाँ पर खुजली नहीं करनी है, क्योंकि दोस्तों अगर आप खुजली करेगी तो वहाँ पर आपकी स्किन छिल जाएगी और आपको इन्फेक्शन भी हो सकता है।
है। और
और बाद में प्रेगनेंसी के बाद आप अपने बेबी को जब फीड कराएगी तब भी आपको दिक्कत होगी, तो इसलिए वहाँ पर आपको खुजली नहीं करनी चाहिए। और अगर आपको वहाँ पर बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, रैशेस हो गए हैं, दाने भी बहुत निकल आए हैं और प्रॉब्लम हो रही है, तब आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर को कांटेक्ट करना चाहिए।
ये
और दोस्तों बहुत सी लेडीज़ को ये लीकेज की प्रॉब्लम होती है आठवें और नौवें महीने में, लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम हो रही है लीकेज की कि आपके पूरे कपड़े ही ख़राब हो रहे हैं, तब आपको पैड का इस्तेमाल करना चाहिए, अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए, वो आपको सही एडवाइस ज़रूर।
ये देंगे।
दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसे एक बार लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आगे भी ऐसी वीडियोज़ को देखने के लिए। दोस्तों मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.